Hello friends, I am Sumit and आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए हमारी ब्रह्मास्त्र सीरीज़ का नेक्स्ट वीडियो है, video number five, lecture number five हमारा आज का। और आज हम करने वाले हैं हमारा isomerism का लास्ट पार्ट जो इसमें रहता था हमारा कन्फर्मेशनल आइसोमर, कन्फर्मर भी हम इन्हें कहते हैं, ठीक है। तो आज जो हम पढ़ने वाले हैं उससे पहले मैं आपसे थोड़ी सी बात कर लूँ। हमारे प्रीवियस वीडियो के अंदर हमने optical isomerism कवर किया था, उसके अंदर हमने optical isomerism R S D L form और एरिथ्रियो थ्रियो फॉर्म ये सारा कंप्लीट करा था। आप उस वो पार्ट बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उसका क्वेश्चन पक्का आता ही आता है, आपका jee/neet में पक्का उसका क्वेश्चन आता ही आता है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ कि उस वीडियो को ज़रूर अच्छे से गो थ्रू उसको कर लीजिए। Then उसके बाद आपका नेक्स्ट स्टेप आज का वीडियो है conformational isomerism जो हम स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है फ्रेंड्स। चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए conformational isomerism, कन्फर्मर इन्हें हम कहते हैं जनरली। अब ये होते किस किस किसके अंदर हैं ये हमें देखना है। कन्फर्मर होते हैं आपकी पहली चीज़ तो ये तो होगी एल्केन्स के अंदर, ठीक है, एल्केन्स के अंदर होंगे। दूसरी कंडीशन इसके अंदर देखो, पहली कंडीशन तो अब ये है एल्केन्स में थ्री सिग्मा बॉन्ड होने चाहिए, वो भी कंटिन्यूस। कन्फर्मर किस में होंगे? उन एल्केन्स में जिनमें तीन सिग्मा बॉन्ड हों, कैसे हों? कंटिन्यूस होने चाहिए। कंटिन्यूस कैसे होंगे? देखो सिंपल सी चीज़ है, जैसे मान लो मैं बनाता हूँ मीथेन, ठीक है, क्या इसमें तीन सिग्मा बॉन्ड कंटिन्यूस हैं? कंटिन्यूस का मतलब यहाँ पर ऐसे है, ए के साथ बी, बी के साथ सी, सी के साथ डी, ठीक है ना, एक दो तीन, ऐसे तीन कंटिन्यूस सिग्मा बॉन्ड। क्या यहाँ पर ऐसा दिख रहा है? यहाँ पे एक ही के साथ जुड़े हुए हैं ये चारों सिग्मा बॉन्ड, कंटिन्यूस मैनर में अलग अलग नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पर अब कन्फर्मर अगर हमें देखना है तो हम कैसे देख सकते हैं? जैसे अगर मैं बना दूं ये, क्या यहाँ पर आपको दिख रहा है? देखो मान लेते हैं एक दो और तीसरा कंटिन्यूस ये मान लो, ये मान लो, तो तीन कंटिन्यूस सिग्मा बॉन्ड दिख गए आपको, ठीक है। तो it means ये कन्फर्मर आइसोमर दिखाएगा और ये कन्फर्मर आइसोमर नहीं दिखाएगा। अगर ऐसे ही मैं बात करूं, मान लेते हैं एच टू ओ, क्या इसमें तीन कंटिन्यूस सिग्मा बॉन्ड हैं? नहीं, इसमें दो ही हैं। अगर वहीं मैं बात करूं एच टू ओ टू की, एक सिग्मा बॉन्ड, दो सिग्मा बॉन्ड, तीन सिग्मा बॉन्ड, तीन कंसेक्यूटिव है, दिखा देगा, कन्फर्मर आइसोमर बना देगा, ठीक है। तो ये कंडीशन इसके अंदर होनी चाहिए कन्फर्मर में। अच्छा, अब कन्फर्मर आइसोमर के लिए अगर हम क्या कहें, डेफिनेशन अगर बेसिस पे आप कहो तो क्या कहोगे जी, ये वो आइसोमर होते हैं जिनमें मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम, जिनमें स्ट्रक्चरल फॉर्मूला सेम, बस इसमें अरेंजमेंट ऑफ एटम्स, इसमें भी क्या होगा, अरेंजमेंट ऑफ एटम्स डिफरेंट होती है।
About sigma bond, sigma bond के अबाउट, और सिग्मा बॉन्ड में कैसी रोटेशन होनी चाहिए, फ्री रोटेशन, जो कि होती भी है, होनी क्या चाहिए, वो तो होती ही है। जैसे ज्योमेट्रिकल isomerism में हमने पढ़ा था कि ज्योमेट्रिकल आइसोमर कौन दिखाएगा, जिसके अंदर रिस्ट्रिक्टेड बॉन्ड हो, जिसमें फ्री रोटेशन ना हो। तो ऐसे ही कन्फर्मर कौन दिखाएगा, जिनके अंदर सिग्मा बॉन्ड की फ्री रोटेशन हो, ठीक है, जिनमें एटम्स डिफरेंट अरेंजमेंट पे होंगे, उनकी थ्री डी स्पेस में अलग-अलग अरेंजमेंट उनकी होगी, और अबाउट फ्री रोटेशन वाले बॉन्ड के अबाउट, ठीक है। और दूसरी बात जो थी इंपॉर्टेंट, जो मैंने अभी बताई आपको कि लगभग थ्री सिग्मा बॉन्ड होने चाहिए कंसेक्यूटिव को, मतलब कंटिन्यूअस मैनर में होने चाहिए, जो ये मैंने बात आपको यहाँ बताई, वही कन्फर्मर दिखाएगा। तो समझ में आ गया कन्फर्मर किसके अंदर काम करेंगे। अब फटाफट से समझते हैं कि ये अपने मतलब इनमें जो अरेंजमेंट है वो होती कैसे है, ठीक है। अब हम पहले करते हैं कंफर्मेशन, कन्फर्मर हम देखेंगे किसके, ऑफ इथेन, इथेन के देखेंगे। देखो इसके लिए हमारे पास दो तरह की प्रोजेक्शन है। दो तरह की प्रोजेक्शन कैसे है कि रोटेशन हम कैसे दिखा सकते हैं, दो तरह की रोटेशन हम दिखा सकते हैं। एक आपने नाम सुना होगा न्यूमैन प्रोजेक्शन, ठीक है, और एक आपने सुना होगा सॉ हॉर्स, ठीक है। सॉ हॉर्स और न्यूमैन प्रोजेक्शन में क्या है, देखो न्यूमैन तो हो गया नया आदमी, सॉ हॉर्स मतलब देखा घोड़ा, ठीक है, ऐसा नहीं है ये आ, नाम है उनके, ठीक है, इसमें नया आदमी और देखा घोड़ा कुछ नहीं है। न्यूमैन प्रोजेक्शन में क्या था उसके, देखो पहले सॉ हॉर्स समझ लेते हैं। सॉ हॉर्स बहुत ही ईजी है, इथेन बनाना है मुझे, तो फॉर्मूला क्या होता है सी टू एच सिक्स। इसके अंदर हर एक जो सिग्मा बॉन्ड है आप उसको इस तरीके से दिखा सकते हैं, ऐसे करके दिखाओगे आप, ऐसे, ठीक है। तो ये है हमारी saw horse projection. Newman projection में क्या होता है, इसके अंदर ऐसे करके होता है बॉन्ड, ये, ये और ये सर्कल ऐसे। अब कहोगे जी ये क्या है, इसमें देखो मैंने एक पॉइंट दिखाया हुआ है, ये जो पॉइंट दिखाया हुआ है ये है आगे वाला कार्बन, ये एक कार्बन है, और ये जो सर्कल दिखाया है ये एक कार्बन का सेंटर है जो इसके पीछे है। मतलब ये ऐसे है कि एक पॉइंट जो है वो आगे वाला कार्बन और इसके पीछे जो सर्कल है वो दूसरा वाला कार्बन, ये दो कार्बन है ऐसे करके, ठीक है। ये क्लियर हो गया, ठीक है। तो ये है न्यूमन प्रोजेक्शन। अब इसके अंदर भी इनकी, अब हमने, हमको इसमें क्या करना है, हमें इसके अंदर ये जो बॉन्ड है किसी एक को हम फिक्स कर लेंगे। मान लो आगे वाले को मैंने फिक्स कर लिया, पीछे वाले के जो बॉन्ड्स हैं, ठीक है, जो पीछे वाला हमारा कार्बन एटम है इसके जो बॉन्ड हैं इनको हम रोटेट कराते रहेंगे, ठीक है, रोटेट कराते रहेंगे और उनका हम बिहेवियर स्टडी करते रहेंगे। कैसे, अब इसके अंदर मान लो मैंने इसको 60 डिग्री रोटेट कर दिया, कितना कर दिया, 60 डिग्री रोटेट कर दिया। 60 डिग्री रोटेशन के बाद कैसा हो जाएगा ये, ये कुछ ऐसा हो जाएगा, ये भाई साहब तो हमारे फिक्स ऐसे ही हैं, इनको आप रोटेट कर दीजिए, ये ऐसे हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाली जो फॉर्म है, और ऐसे ही अगर मैं इसको रोटेट करूँ तो इसको रोटेट करेंगे तो आप ऐसा हो जाएगा, मान लो 60 डिग्री में इसको रोटेट करता हूँ, ठीक है, तो कैसा होगा, ये, ये एक को तो फिक्स रखा और एक को मैंने रोटेट कर दिया, तो ये भाई साहब ऐसे हो गए, उल्टे हो गए, ठीक है। या फिर आप ऐसा कर लो, इसको इस तरफ मार देता हूँ, ये ज़्यादा समझदार में रहेगा, ठीक है। तो दो तरह की हमारे पास प्रोजेक्शन आ गई, तो ये है न्यूमैन की और ये है स्वहॉर्स की। अब इसके अंदर क्या है, इस वाली जो फॉर्म को जिसमें एक के ऊपर एक बॉन्ड आ रहा है, ये एक के ऊपर इसके पीछे वाला बॉन्ड है जैसे, इसे कहते हैं एक्लिप्स फॉर्म, और जिसमें ये दूर दूर होते हैं उसे कहते हैं स्टैगर्ड फॉर्म। दो फॉर्म बन रही हैं, स्टैगर्ड और एक्लिप्स। ऐसे ही इसके अंदर ये स्टैगर्ड है और ये इसके जस्ट ओवरलैप कर सकता है, अगर मैं इसको एक, एक के पीछे एक करूँ तो एक जैसा ही है, तो ये इसकी एक्लिप्स फॉर्म है। अब मुझे आप एक चीज़ बताइए कि इनमें से ज़्यादा स्टेबल कौन सी फॉर्म होगी, एक्लिप्स फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगी या स्टैगर्ड ज़्यादा स्टेबल होगी? देखो एक्लिप्स फॉर्म जो है वो कम स्टेबल है, स्टैगर्ड ज़्यादा स्टेबल है। क्यों है? साफ रीज़न है। देखो एक्लिप्स में क्या है, एक के पीछे एक बॉन्ड आ रहा है, तो इनमें क्या होगी, आपस में रिपल्शन होगी, बॉन्ड पर बॉन्ड पर रिपल्शन, इनमें एक दूसरे के बहुत पास हैं तो रिपेल करेंगे, रिपल्शन से क्या होगी, स्टेबिलिटी कम हो जाएगी। और यहाँ पर क्या है, इस वाले में देखो तो ये दूर दूर है काफ़ी, ठीक है ना, 60 डिग्री एंगल का डिफरेंस मतलब काफ़ी दूर दूर है, दूर दूर है तो इनके बीच में रिपल्शन मिनिमम होगी, रिपल्शन मिनिमम तो स्टेबिलिटी मैक्सिमम। तो अगर मैं देखूं स्टेबिलिटी के बेसिस पे तो स्टैगर्ड जो है वो ज़्यादा स्टेबल है, more stable than eclipse form. Clear है ये चीज़, ठीक है। तो मैंने किसके कन्फर्मर बनाए हैं, ये अभी इथेन का कन्फर्मर बनाया है, ठीक है, इसमें आपको ये चीज़ बताई है। अब इसके अंदर जो जनरली हम यूज़ करेंगे, प्रेफर करेंगे, वो हम न्यूमैन प्रोजेक्शन करेंगे, ठीक है। तो हम आगे अब जितने भी कन्फर्मर बनाएंगे वो किसके बिहाफ पर बनाएंगे, न्यूमैन प्रोजेक्शन के बिहाफ पर बनाने वाले हैं सारे के सारे कन्फर्मर, ठीक है। तो आगे हम एक बना के देखते हैं, प्रोपेन का कन्फर्मर बना के देखते हैं वो कैसा होगा। अब हम देख रहे हैं कन्फर्मर प्रोपेन के, प्रोपेन के कन्फर्मर कैसे होंगे। देखो सिंपल है, मैंने कौन सी प्रोजेक्शन बोली है आपको, न्यूमैन प्रोजेक्शन बोला है। न्यूमैन के अंदर अब आप कैसे दिखाओगे, देखो आपको प्रोपेन को ऐसे दिखाना पड़ेगा, ठीक है, समझ में आ रहा है, आ रहा है, ये फॉर्म है। इसको मैं न्यूमैन में प्रोजेक्ट करूंगा तो कैसे करूंगा, न्यूमैन में ऐसे प्रोजेक्ट करेंगे हम, ठीक है, मान लो मिथाइल हमारा यहाँ हो गया, इधर हाइड्रोजन, इधर हाइड्रोजन, पीछे वालों के पास हाइड्रोजन ही हाइड्रोजन है, सिंपल। ठीक है, इसको रफी कर देते हैं हम। मैं इसको रोटेट करता हूँ, रोटेट करने से मेरे पास क्या फॉर्म बनेगी, मेरे पास बन गई, इसको फिक्स रखो, आगे वाले को फिक्स रखो, सिर्फ पीछे वाले को रोटेट करना है। और कितना रोटेट करना है, 60 डिग्री। जैसे ही आप इसको 60 डिग्री रोटेट करोगे तो ये वाला बॉन्ड कहाँ जाएगा, इसके पीछे आ जाएगा। इसको ऐसे दिखा देते हैं, ये आ गया हमारा इधर, ये आ गया इधर, और ये वाला हाइड्रोजन इधर आ गया। तो ये किस फॉर्म में आ गया, ये तो थी हमारी बिगड़ी हुई फॉर्म स्टैगर्ड, और ये वाली फॉर्म हमारी कौन सी हो गई, एक के ऊपर एक ओवरलैप कर रहा है, ये हमारी हो गई एक्लिप्स फॉर्म हो गई, ये इसके ऊपर आ गया है। ठीक है, तो ये एक्लिप्स फॉर्म और ये स्टैगर्ड फॉर्म, तो ये हमारी किसके अंदर बन रही है, ये हमारी बन रही है प्रोपेन के अंदर बन रही है। तो ये चीज़ क्लियर हो गई आपको कि भैया इसके अंदर भी एक्लिप्स है, स्टैगर्ड है। अब क्वेश्चन ये आता है कि भाई हम 60 डिग्री क्यों लेके चल रहे हैं, 40 क्यों नहीं ले रहे, 80 क्यों नहीं ले रहे, 100 क्यों नहीं ले रहे, 10 क्यों नहीं ले रहे। तो सिंपल सी बात है भाई, अगर आप कन्फर्मर बनाना चाहते हो तो इनफाइनाइट कन्फर्मर बन जाएंगे। अगर बनाना चाहोगे तो पॉइंट वन एंगल भी ले लो भैया, point zero zero one degree angle भी ले लो, वो तुम्हारी मर्जी है। लेकिन अपने को क्या है, एक डेफिनेट स्टडी करनी थी, तो उसके लिए हमें दिया गया क्राइटेरिया। एक क्राइटेरिया क्या दिया गया कि भैया 60 डिग्री ही रोटेट करना है, उस बिहाफ पर ही हम उनकी स्टेबिलिटी वगैरह चेक करेंगे। तो हमें इस बिहाफ पे इसीलिए हम 60 डिग्री रोटेट करते हैं, वरना आप बनाने को हज़ारों कन्फर्मर बना सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब सिंपल सी बात है, एक्लिप्स और स्टैगर्ड के बीच में जितनी फॉर्म बनेंगी वो हमारी क्या कहलाती हैं, उन फॉर्म को हम कहते हैं स्क्यू। स्क्यू स्टैगर्ड, स्क्यू मतलब स्क्यू फॉर्म होती है वो सारी की सारी, मतलब इन दोनों के बीच का बिगड़ा हुआ मामला। ठीक है, तो वो सारा की सारी स्ट्रक्चर हमारी कौन सी फॉर्म हो जाएंगी, वो स्क्यू हो जाएंगी। अगर स्टेबिलिटी की बात करें तो स्टैगर्ड सबसे ज़्यादा स्टेबल, उसके बाद स्क्यू, उससे कम एक्लिप्स, ये स्टेबिलिटी ऑर्डर भी हो जाता है। अगर मैं स्टेबिलिटी ऑर्डर की बात करूं तो सबसे ज़्यादा स्टेबल स्टैगर्ड, उससे कम स्क्यू और सबसे कम एक्लिप्स वाला स्टेबल होता है। ठीक है, तो ये मैंने प्रोपेन का आपको दिखा दिया कन्फर्मर कैसे बन रहा है। ठीक है, ये चीज़ क्लियर हो गई स्टेबिलिटी। अब अगली जो सबसे इंपॉर्टेंट है जिसके ऊपर क्वेश्चन भी आ जाता है वो हमारा है ब्यूटेन का कन्फर्मर, उसके ऊपर बात करते हैं। ठीक है, फटाफट से हम ब्यूटेन का कन्फर्मर बना कर दें। अब ब्यूटेन के कन्फर्मर कर रहे हैं हम, ब्यूटेन के कन्फर्मर में देखो बनाऊं, पहले ओपन बना देता हूं आपके लिए, ऐसे करके इस तरीके से है, हम इसको स्टडी करेंगे। ठीक है, पर अब इसको हम प्रोजेक्ट किस में करेंगे, न्यूमैन वाले प्रोजेक्शन में। न्यूमैन वाले प्रोजेक्शन में देखो ऐसे आ जाएगा। थोड़ी ड्राइंग गंदी है हमारी कलाकारी, आपको पता ही है, बस उसको थोड़ा साइड रख करके कंसेप्ट समझने की कोशिश करें, ज़्यादा अच्छे से समझ में आ जाएगा। ठीक है, सबसे पहला फॉर्म, ठीक है, इसके पीछे हाइड्रोजन, इसके पीछे हाइड्रोजन, ठीक है, ये हमारा ब्यूटेन है। अब मैं करता हूँ इसमें 60 डिग्री रोटेशन, 60 डिग्री रोटेट करा अपन ने तो क्या बना इसमें, ये अपने को बन रहा है ऐसा कुछ मिथाइल। तो आगे वाले को फिक्स रखना है, पीछे वाले को रोटेट करना है आप लोगों को, ठीक है ना। आगे वाले को फिक्स रखेंगे, पीछे वाले को रोटेट करेंगे। अब मैं इसको 60 डिग्री रोटेट करता हूँ तो ये बन जाएगा ऐसे करके, मिथाइल यहाँ, हाइड्रोजन भाई साहब इधर आ जाएंगे, ये वाले हाइड्रोजन भाई साहब इधर आ जाएंगे, ठीक है। अब इसको मैं 60 डिग्री और रोटेट करता हूँ। अभी बात करेंगे इन सब की स्टेबिलिटी की बात में। देखो ये तो फॉर्म थी हमारी एक्लिप्स, ये वाली जो फॉर्म है जब दो सेम ग्रुप काफ़ी कंजिक्यूटिवली पास पास हों तो इस फॉर्म को हम क्या कहते हैं, स्टैगर्ड कहते हैं। स्टैगर्ड की ये जो फॉर्म होती है इसी फॉर्म का एक नाम और होता है, स्पेशल नाम है, गॉश फॉर्म कहते हैं इसे हम, गॉश फॉर्म कहते हैं, ठीक है। अब इसके बाद 60 डिग्री और रोटेट करते हैं मान लो, अब क्या होगा, ये मिथाइल हमारा इसके पीछे आ जाएगा। हम्म, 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 ये आगे वाला अपना, अब ये आगे वाला अपना मिथाइल हो गया, हाइड्रोजन हाइड्रोजन ये तो फिक्स ही रहेगा, रोटेट हमारा सिर्फ ये वाला करेगा, पीछे वाला। अब मिथाइल ग्रुप यहाँ आ गया, हाइड्रोजन इसके पास आ गया और दूसरा वाला हाइड्रोजन हमारा इन भाई साहब के पास आ गया। दिख रहा है सबको, क्लियर है? अब ये अगेन कैसी फॉर्म हो गई, एक एक्लिप्स फॉर्म हो गई ये भी, बट ये कंप्लीट एक्लिप्स नहीं है तो इसको एक दूसरा नाम भी दे देते हैं हम, पार्शियल एक्लिप्स कहते हैं, पार्शियली एक्लिप्स फॉर्म है, ठीक है। मैं अगेन इसको 60 डिग्री रोटेट कर रहा हूँ, 60 डिग्री में अगेन इसको रोटेट कर रहा हूँ, थोड़ा सा इसको इधर घुमा के इधर कर लेते हैं, अगेन 60 डिग्री रोटेशन, थोड़ा बड़ा, आगे वाला अपने को फिक्स रखना ही रखना है, ठीक है। अगेन तो ये अब मिथाइल कहाँ आ जाएगा, अब ये मिथाइल हमारा एग्जैक्ट इसके नीचे आ जाएगा, हाइड्रोजन भाई साहब जो इधर थे ये हमारे इस तरफ आ जाएंगे और ये वाले भाई साहब हाइड्रोजन हमारे इस तरफ आ जाएंगे। अब ये जो फॉर्म है ये कैसी फॉर्म है, ये अगेन स्टैगर्ड है, लेकिन इसमें देखो जो सेम ग्रुप थे वो एकदम अपोजिट आ गए हैं एक दूसरे के। It means एक दूसरे के अपोजिट मीन्स एंटी फॉर्म है, है तो स्टैगर्ड ही, लेकिन इसे हम क्या कहेंगे, एंटी स्टैगर्ड भी कह सकते हैं आप लोग इसे, एंटी स्टैगर्ड, ठीक है। अब मैं दोबारा से इसको 60 और रोटेट करता हूँ। अब क्या होगा, ये वाला मिथाइल इसके पीछे, हाइड्रोजन उसके पीछे, कहानी तो आपको पता ही है, अब रिपीट ही कर रहे हैं हम।
मिथाइल हाइड्रोजन हाइड्रोजन, ये भाई साहब इसके पीछे मिथाइल, हाइड्रोजन यहाँ, एक हाइड्रोजन भाई साहब यहाँ, ठीक है। अब ये कौन सी फॉर्म आ गई? ये अगेन हमारी वही फॉर्म आ गई, कौन सी वाली? एक्लिप्स वाली। पर क्या ये कंप्लीट एक्लिप्स है? नहीं, ये भी पार्शियल एक्लिप्स है। अब मैं अगर इसको और 60 रोटेट करूँ तो क्या होगा? अब हम इसको 60 और रोटेट कर रहे हैं। अब ये मिथाइल थोड़ा बड़ा कर दें यार। हम्म, हम्म। अब ये जो मिथाइल है ये वापस यहाँ पे आ जाएगा। अब इधर ये मिथाइल वापस आया, हाइड्रोजन इधर आ गया और एक हाइड्रोजन इधर आ गया, ठीक है। अब ये कौन सी फॉर्म हो गई? अब इस वाली फॉर्म को, इसको मिटो देते हैं। इस वाली फॉर्म को देखो, इस वाली फॉर्म को जो फर्स्ट के बाद ये जो सेकंड है, सेकंड वाली दो कंसेक्यूटिव साथ में तो गॉश फॉर्म थी, ये भी यहाँ पे दो वही सेम ग्रुप कंसेक्यूटिव एक दूसरे के साथ है, तो ये भी कौन सी फॉर्म हो गई? गॉश फॉर्म हो गई हमारी, स्टैगर्ड फॉर्म ही है जो हमारी सिक्स फॉर्म बन रही है। One two three four five six. हाँ, अब इसके बाद मैं अगेन अगर इसको सिक्सटी रोटेट करता हूँ तो वापस इनिशियल वाली फॉर्म आ जाएगी हमारी, ठीक है। समझ में आया? मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर हर बार 60 डिग्री रोटेशन के बाद क्या हो रहा है कि अलग अलग फॉर्मेशन बन रही हैं बॉन्ड को रोटेट करने से। और कौन कौन सी फॉर्म बन रही है देखो, मार्क कर लेते हैं पहले। One two three, this one is your fourth and fifth and this is your sixth. अब इसमें मुझे बताना सेम सेम कौन सी है, सेकंड और सिक्स्थ जो है हमारी, सेकंड एंड सिक्स्थ, ये कौन सी है हमारी? गॉश फॉर्म, ठीक है। जो हमारी फोर्थ थी वो थी, वो थी हमारी एंटी स्टैगर्ड या एंटी फॉर्म, अकेली ऐसी थी, दोबारा उसकी ऐसी और कोई नहीं बनी, ठीक है। उसके बाद अगर मैं बात करूं थर्ड और कौन सा है भाई, फिफ्थ की, थर्ड एंड फिफ्थ, ये हमारे पार्शियली एक्लिप्स थे। और जो हमारी फर्स्ट फॉर्म थी वो हमारी फुली एक्लिप्स थी। क्या थी? Fully eclipse. फुली एक्लिप्स मतलब एग्जैक्ट सेम एटम एक दूसरे के आगे आगे पीछे। तो हमारे पास ये अलग अलग फॉर्म निकल के आई हैं, ठीक है। अब इसके अलावा जितनी भी तुम फॉर्म बनाना चाहते हो वो सब की सब स्क्यू फॉर्म होंगी और कुछ फॉर्म नहीं है, ठीक है। अब फटाफट से आपको ये रोटेशन तो समझ में आ गया कि कैसे बॉन्ड रोटेट कर रहा है, ये सारी चीज़ें क्लियर हो गई। अब हम इसका एक एनर्जी ग्राफ समझ लेते हैं कि एनर्जी ग्राफ कैसे, किसकी एनर्जी ज़्यादा होगी, किसकी स्टेबिलिटी ज़्यादा होगी या कम होगी, क्यों होगी। वैसे मैं थोड़ा यहाँ देखकर ही आपको बता देता हूँ। देखो सबसे ज़्यादा स्टेबल कौन होगा और सबसे कम स्टेबल कौन सा होगा? सबसे कम स्टेबल वो है जिसमें सेम वाले एग्जैक्ट एक दूसरे के पीछे, मतलब एक्लिप्स फॉर्म, और उसमें भी फुली एक्लिप्स लीस्ट स्टेबल है। क्यों? क्योंकि इनमें सबसे ज़्यादा रिपल्शन होगी, सेम जो एटम्स हैं वो एक दूसरे के एग्जैक्ट पीछे हैं, तो इनमें सबसे ज़्यादा रिपल्शन होगी। उसके बाद स्टैगर्ड जो है, गॉश फॉर्म जो है वो स्टेबल होगी क्योंकि उसमें बॉन्ड दूर दूर है। पार्शियली एक्लिप्स फुली एक्लिप्स के कंपैरिजन में थोड़ा ज़्यादा स्टेबल होंगे, बट गॉश वाली फॉर्म के स्टेबल कंपैरिजन में थोड़ा कम स्टेबल होंगे। मतलब सबसे कम स्टेबल ये, उसके बाद हमारा पार्शियली एक्लिप्स वाली दोनों सेम नंबर पे आएंगी, उसके बाद हमारी गॉश फॉर्म और एंटी फॉर्म मोस्ट स्टेबल होगी। क्यों? सबसे ज़्यादा दूरी पे सेम एटम्स इसी फॉर्म के अंदर हैं, बाकी गॉश फॉर्म में भी ये पास पास थे। It means सबसे कम धक्का इसी में लगेगा, सबसे कम धक्का इसमें लगेगा, तो it means ये सबसे ज़्यादा स्टेबल निकलेगी। ठीक है, तो अब इसी चीज़ को हम ग्राफिकल मेथड से समझ लेते हैं। आपको समझ में आ गई ये चीज़? ठीक है, आगे एक बार ग्राफिकल मेथड से करते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम करते हैं एनर्जी ग्राफ हमारा इसका कैसा होगा। देखो सबसे पहले हमारा शुरुआत में कैसा था, फुली एक्लिप्स फॉर्म थी हमारी, ठीक ना। फुली एक्लिप्स फॉर्म सबसे ज़्यादा एनर्जी थी क्योंकि लीस्ट स्टेबल थी। उसके बाद हमारी अगली सेकंड फॉर्म आई गॉश फॉर्म, ठीक है ना। गॉश, गॉश फॉर्म जो थी, गॉश फॉर्म के अंदर स्टेबिलिटी आई थी, ठीक है, क्योंकि उसमें बॉन्ड दूर दूर हो गए थे तो उसमें एनर्जी कम हो गई। Then उसके बाद हमारा पार्शियली एक्लिप्स आया थर्ड में, कौन सा, पार्शियली एक्लिप्स, उसके अंदर एनर्जी फिर अगेन रिपल्शन की वजह से बढ़ गई। Then उसके बाद हमारी फोर्थ फॉर्म जो आई that is anti staggered वाली जो थी, एंटी फॉर्म, उसमें वो सबसे ज़्यादा स्टेबल थी तो उसमें एनर्जी सबसे कम होगी। फिफ्थ अगर मैं देखूँ तो फिफ्थ हमारी अगेन पार्शियली एक्लिप्स थी, ठीक है। पार्शियली एक्लिप्स के बाद जो सिक्स फॉर्म हमारी आई, सिक्स फॉर्म जो थी वो अगेन सेम वही गॉश फॉर्म थी, ठीक है। और अगेन वापस अगर रोटेट करते तो हमें जो फुली एक्लिप्स वाली फर्स्ट वाली फॉर्म थी वही वापस मिल रही थी, ठीक है ना। तो हर बार 60 डिग्री के रोटेशन पे बार बार हमें अलग अलग फॉर्म मिलती रही। यहाँ पे डिग्री ऑफ रोटेशन का पार्ट आ गया, ठीक है। तो अगर मैं इस बिहाफ पर अगर मैं स्टेबिलिटी ऑर्डर लगाना चाहूँ तो मोस्ट स्टेबल फॉर्म कौन सी है, एंटी। एंटी के बाद कौन सी आती है हमारी गॉश फॉर्म। गॉश के बाद कौन सी आती है, पार्शियली एक्लिप्स। पार्शियली एक्लिप्स के बाद कौन सी आती है, फुली एक्लिप्स, ठीक है। तो ये हमारा क्या हो गया, स्टेबिलिटी ऑर्डर हो गया एनर्जी के साथ के हिसाब से हम देखें तो ये हमारा ब्यूटेन कन्फर्मर के लिए हमारा ग्राफिकल मेथड हो गया जिससे हम स्टेबिलिटी पता लगा सकते हैं। ओके, तो अब कुछ और एग्जांपल कर लेते हैं जिसमें कि क्वेश्चन बन सकता है कि भैया इसकी स्टेबिलिटी ऑर्डर बताओ, क्या हमेशा यही ट्रू रहेगा, क्या चेंज भी हो सकते हैं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन कर लेते हैं हम। ओके, अब हम करते हैं क्वेश्चन। क्वेश्चन के लिए मैं लेके चलता हूँ, सबसे पहले एक एग्जांपल लेते हैं हम इथेन वन टू डायोल का, ठीक है। Ethane one two diol generally होता क्या है, ऐसे ऐसे ठीक है ना, एच टू एच टू। अब इसको बना करके देखते हैं, इसमें क्वेश्चन आता है कि इसकी कौन सी फॉर्म सबसे ज़्यादा स्टेबल होगी। पहले इसके स्ट्रक्चर बना लेते हैं, ठीक है। इसकी ये वाली फॉर्म ज़्यादा स्टेबल होगी, ये तो फिक्स रहेगा। चेंज अपने को क्या करना है, सिर्फ ये वाला भाई साहब, हम्म ठीक है। अब इन तीनों में से बताओ मोस्ट स्टेबल फॉर्म कौन सी होगी। देखो ये तो हमारा बन रहा है एंटी का केस, ठीक है, ये तो एक्लिप्स है, ओके, और ये हमारा है गॉश फॉर्म। तो हमने अभी स्टेबिलिटी ऑर्डर पढ़ा था कि एंटी मोस्ट स्टेबल, उसके बाद गॉश फॉर्म थी, उसके बाद एक्लिप्स था, यही पढ़ा था हमने। लेकिन यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमारी गॉश फॉर्म मोर स्टेबल है, गॉश फॉर्म जो है हमारी वो ज़्यादा स्टेबल है। क्यों है? क्योंकि यहाँ पर ओ एच ओ एच पास हैं, तो इनके बीच में क्या होगा, hydrogen intramolecular hydrogen bonding, कौन सी, इंट्रामोलिकुलर एच बॉन्डिंग हो जाएगी, जिसकी वजह से स्टेबिलिटी जो है गॉश फॉर्म की ज़्यादा बढ़ जाएगी एज कंपेयर टू एंटी। हालांकि दूर दूर ये है, स्टेबिलिटी इसमें होनी चाहिए, लेकिन इनमें हाइड्रोजन बॉन्डिंग इंट्रामोलिकुलर की वजह से ये ज़्यादा स्टेबल हो जाएंगे। तो ऐसी चीज़ ध्यान रखनी है क्वेश्चन में, कहीं हाइड्रोजन बॉन्डिंग कहीं पे देखो, एक बार क्वेश्चन में ऐसे भी दे दिया था कि उसमें क्या था, एक तरफ तो लगा हुआ था फ्लोरीन लगा हुआ था उसमें, और साथ वाले पे ओ एच लगा हुआ था, ठीक है। तो इस तरीके से भी क्वेश्चन आपको दे सकते हैं कि वन फ्लोरो इथेन नॉल, इस तरीके से क्वेश्चन था वो। तो उसमें क्या होगा, यहाँ पे भी भैया हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो सॉरी एच और एफ में ये हाइड्रोजन बॉन्डिंग तो यहाँ पर भी आएगी आएगी, तो उसके अंदर भी जो गॉश फॉर्म थी वो ज़्यादा स्टेबल थी। तो ध्यान रखना ऐसे केस में जब इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग का केस बन जाए तो उसमें गॉश फॉर्म जो होगी मोस्ट स्टेबल होगी एंटी वाले से। क्लियर है ये चीज़, ठीक है। तो इस तरह का क्वेश्चन आपको फंसा सकते हैं, तो आप ये चीज़ ध्यान में रखना, ठीक है। एक और एग्जाम्पल कर लेते हैं। क्वेश्चन, एक क्वेश्चन ऐसे भी था कि आपके पास ऑप्शन है इथेन और हेक्सा क्लोरोइथेन, इन दोनों में से कौन ज़्यादा मतलब स्टेबिलिटी दिखाएगा। सिंपल है, इथेन आप कैसे बनाओगे, ऐसे टक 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 टका टक ऐसे, और इसमें कैसे बनाओगे, छः छः क्लोरीन वाले बाबा, इनमें से हम्म कौन ज़्यादा स्टेबल है? हाइड्रोजन तो भूल ही गए। हाँ ये ज़्यादा स्टेबल है इथेन। क्यों है भैया इथेन? इथेन नहीं है, इथेन है। इथेन क्यों ज़्यादा स्टेबल? क्योंकि ये क्लोरीन एटम बड़े बड़े हैं, इनके एटम का साइज़ बड़ा है तो इनके अंदर रिपल्शन भी और इलेक्ट्रॉन भी ज़्यादा है तो इनके अंदर रिपल्शन भी ज़्यादा होगी, रिपल्शन ज़्यादा होगी तो ये स्टेबिलिटी कम होगी। ये बेचारे छोटू छोटू भाई साहब दूर दूर भी हैं, छोटू छोटू भी हैं, इलेक्ट्रॉन भी कम है, तो बहुत ही ज़्यादा स्टेबल रहेंगे, रिपल्शन कम से कम रहेगी। ठीक है, तो इस तरह से भी क्वेश्चन पूछा जा चुका है। ठीक है, तो अब आपको समझ में आ गया कैसे बनाने होते हैं कन्फर्मर और कन्फर्मर किस किस फॉर्म में होते हैं, कौन सी ज़्यादा स्टेबल होती है और कौन सी नहीं होती। अब इसके अंदर हम करने वाले हैं साइक्लो कन्फर्मर। साइक्लो साइक्लो आपके एल्केन्स हैं, उनके कन्फर्मर कैसे बनते हैं और उनमें स्टेबिलिटी ऑर्डर वगैरह क्या होता है, और हम फटाफट से वो और देख लेते हैं। तो हम कर रहे हैं conformations of cyclo alkane. Cyclo alkanes के कन्फर्मर अब हमें बनाने हैं। एक चीज़ ध्यान रखनी है कि साइक्लो एल्केन्स के अंदर जो प्लेनर होंगे, जो प्लेनर होंगे वो कन्फर्मर नहीं दिखाएंगे, प्लेनर कन्फर्मर शो नहीं करते हैं। ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि जो भी प्लेनर होंगे वो कन्फर्मर नहीं दिखाएंगे। फॉर एग्जांपल इसमें एक चीज़ होती है, एक फैक्टर होता है, that is angle strain. ये बताता है कि आपका कौन सा जो साइक्लोएल्केन का आपका कन्फर्मर होगा, कौन सबसे ज़्यादा स्टेबल होगा, कौन सबसे ज़्यादा स्टेबल कन्फर्मर बनाएगा। एंगल स्ट्रेन होती है वो चीज़। क्या होता है देखो, हमने बात करी सिग्मा बॉन्ड वाले, सिंगल बॉन्ड वाले, it means S P three hybridise होंगे कार्बन। अगर carbon S P three hybridise है तो उसका एंगल कितना होना चाहिए, एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट का एंगल होना चाहिए। ठीक है, लेकिन साइक्लिक स्ट्रक्चर में क्या होता है, फॉर एग्जांपल मान लो मैं ट्राइंगल वाला ले लेता हूँ, ऐसे ये ले लेता हूँ, साइक्लोप्रोपेन ले लेता हूँ। ठीक है, साइक्लोप्रोपेन मैंने ले लिया, इसका एंगल, इसके अंदर कितना एंगल होगा, सिक्सटी। It means होना कितना चाहिए मेरे लिए एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस minute S P three hybridise के लिए, लेकिन यहाँ आ कितना आ रहा है, सिक्सटी। It means कितना ज़्यादा बॉन्ड्स को स्ट्रेन, कितना ज़्यादा फोर्स लग के उन्होंने अपनी शेप चेंज करी होगी, तो ये क्या स्टेबल रह पाएगा? एंगल स्ट्रेन इसमें बहुत ज़्यादा है तो ये स्टेबल भी बहुत ही कम होगा। अगर ऐसे ही अगर मैं बात करूँ साइक्लोब्यूटेन की, यहाँ नाइन्टी डिग्री है, ठीक है, वन ज़ीरो नाइन से नाइन्टी डिग्री पे आ रहा है। अगर मैं ऐसे ही के लिए बात करूँ, साइक्लोपेंटेन के लिए लेकर के बात करूँ तो कैसा होगा, ऐसे आ, बन जाए यार। हम्म, देखो अब इसके अंदर ये बन गया हमारा साइक्लोपेंटेन। ठीक है, तो साइक्लोपेंटेन के अंदर जो एंगल होगा वो अलग आएगा, नब्बे से ज़्यादा ही आएगा, लगभग एक सौ आठ डिग्री का राउंड आता है। ठीक है, तो ये ज़्यादा नियर बाय है एक सौ नौ डिग्री अट्ठाईस मिनट के। लेकिन ऐसा देखा गया है, ये एंगल स्ट्रेन जो थ्योरी थी ये थी बेयर ने दी थी, ठीक है, इस बेयर साइंटिस्ट थे, उस उन्होंने ये बेयर एंगल स्ट्रेन थ्योरी दी थी। उन्होंने कहा था भैया जो जितना ज़्यादा क्लोज होगा इसके वो उतना स्टेबल होगा। तो उनके हिसाब से क्या था कि साइक्लोपेंटेन जो है वो मोस्ट स्टेबल साइक्लोएल्केन है। कन्फर्मर में अगर हम बनाएं तो कन्फर्मर सबसे ज़्यादा कौन दिखा सकता है, सबसे अच्छे सबसे स्टेबल साइक्लोपेंटेन दिखा सकता है। लेकिन बाद में जब स्टडी करा गया कि भैया साइक्लोपेंटेन और साइक्लोब्यूटेन और ये लगभग लगभग ऑलमोस्ट प्लेनर स्ट्रक्चर थे। कैसे स्ट्रक्चर थे? ऑलमोस्ट प्लेनर स्ट्रक्चर थे, और प्लेनर थे तो ये कन्फर्मर नहीं दिखा सकते थे, कन्फर्मर नहीं दिखा सकते थे। It means अगर दिखा भी रहा है, अगर ये दिखा भी रहा है तो वो उतना स्टेबल कन्फर्मर नहीं होगा, वो उतना स्टेबल कन्फर्मर नहीं होगा। तो अब ना तो भैया साइक्लोप्रोपेन, ना साइक्लोब्यूटेन, ना साइक्लोपेंटेन, तो स्टेबल कौन सा कन्फर्मर आया? तब निकल कर आया कि भैया हमारा साइक्लोहेक्सेन जो आप बनाओगे, जिसके अंदर आपका एंगल जो होता है कितना होता है, साइक्लोहेक्सेन में हम देखते हैं 120 डिग्री एंगल होता है। कि भैया साइक्लोहेक्सेन जो होता है वो मोस्ट स्टेबल कन्फर्मर बनाता है 120 डिग्री एंगल होते हुए भी। क्यों? क्योंकि जब उसकी स्टेबल फॉर्म निकाली जो कि प्लेनर नहीं है, जो कि प्लेनर नहीं है, तो उसमें निकल के आई उसकी चेयर फॉर्म, साइक्लोहेक्सेन की चेयर फॉर्म ऐसे एक कार्बन, दो, तीन, चार, पाँच और ये छः, ठीक है। साइक्लोहेक्सेन की चेयर फॉर्म आई और इसका जो एंगल था लगभग लगभग 111 डिग्री के करीब आया था, हर एक एंगल 111 के करीब आ रहा था। तो उन्होंने इस तरीके से देखा कि ये वाला जो एंगल है 109 डिग्री 28 मिनट के करीब बहुत ज़्यादा क्लोज है, तो ये वाले ज़्यादा स्टेबल होंगे। दूसरी चीज़, ये प्लेनर आ रहे थे, ये प्लेनर नहीं था, प्लेनर नहीं है तो ये कन्फर्मर दिखा सकता था। इसीलिए उस बिहाफ पे स्टडी करी गई कि साइक्लोहेक्सेन जो है वो मोस्ट स्टेबल क्या है आपके मोस्ट स्टेबल कन्फर्मर में आता है। साइक्लोएल्केन्स के अगर देखने हो तो साइक्लोहेक्सेन सबसे ज़्यादा स्टेबल दिखाता है स्टेबिलिटी। तो एंगल स्ट्रेन थ्योरी जो बेयर की थी वो यहाँ बेकार हो गई। तो यहाँ पे आगे हमने अगला, अब हम साइक्लोहेक्सेन के ही कन्फर्मर एक बार देख लेते हैं कौन कौन से बनते हैं, ठीक है। अब देखिए, अब ये हैं हमारे साइक्लोहेक्सेन, साइक्लोहेक्सेन के कन्फर्मर फॉर्म्स हैं, अलग अलग फॉर्म हैं। तो इनके अंदर अगर देखा जाए, ये है हमारी चेयर फॉर्म, और ये होती है हमारी बोट फॉर्म, और ये होती है हमारी ट्विस्टेड बोट। बोट हमने थोड़ी ट्विस्ट कर दी है, थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी कर दी है। और ये हमारी चेयर पूरी नहीं बन पाई तो हमने हाफ चेयर बना ली। अब ये हमारे चार अलग अलग कन्फर्मर बनते हैं साइक्लोहेक्सेन के। इसके अंदर क्या होता है अगर मैं पूछूं, इसके अंदर यहाँ पर देखो हाइड्रोजन यहाँ होता है, यहाँ होता है, यहाँ पे एक फॉर्म काम करती है, वो होती है फ्लैग पोल इंटरेक्शन। क्या होता है? फ्लैग पोल इंटरेक्शन होती है, जिसकी वजह से ये थोड़े से स्टेबल हो जाते हैं।
ठीक है। फ्लैग पोल इंटरेक्शन क्या होती है कि यहाँ पे और यहाँ पे फ्लैग की तरह हाइड्रोजन खड़ा हुआ है तो इनके बीच में थोड़ी थोड़ी attractive force, van der Waals force generate हो जाती है, ठीक है। अगर सबसे स्टेबल फॉर्म की बात करें तो वो होती है चेयर। उसके बाद अगर आप बात करोगे तो वो होती है ट्विस्टेड बोट, और उसके बाद अगर आप बात करोगे तो बोट, और सबसे कम जो स्टेबल होती है वो होती है हाफ चेयर, ठीक है। <clears throat> तो अब ये चीज़ है कि साइक्लोहेक्सेन में स्टेबिलिटी ऑर्डर आपको बताएं तो भैया चेयर फॉर्म सबसे ज़्यादा स्टेबल हो गई, उससे कम हमारी ट्विस्टेड बोट, और उससे कम में आता है बोट, और सबसे लीस्ट स्टेबल के अंदर आता है आपका हाफ चेयर, ठीक है। तो ये हमारा साइक्लोहेक्सेन वाला हमारा आ, आपका कन्फर्मर में आ गया। अच्छा एक चीज़ और ध्यान रखना, अगर कभी ऐसा हो जाए, ऐसा कंपाउंड आ जाए आपके पास ओ एच ओ एच हो, यहाँ पे एच ना हो ओ एच ओ एच हो, तब आप क्या करोगे, तब आप कह देना भैया ट्विस्टेड बोट से हमारा बोट वाला जो है ये ज़्यादा स्टेबल हो जाएगा। क्यों? क्योंकि यहाँ पे इंट्रामोलिकुलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग वाला कंसेप्ट जो है वो थोड़ा थोड़ा आ जाता है, ठीक है। तो आप इस बिहाफ पे भी इनकी स्टेबिलिटी डिसाइड कर सकते हो। पेपर में आपको इनके स्ट्रक्चर ज़्यादा बनाने बनाना कुछ भी नहीं है कि उनके ऊपर डीप में कोई ऐसा क्वेश्चन बन जाएगा। इन्हीं की स्टेबिलिटी के ऊपर पूछा जाता है कि कौन कन्फर्मर दिखाएगा कौन नहीं दिखाएगा। एक फॉर्मूला और लिख लेता हूँ आपके लिए एंगल स्ट्रेन का, कि एंगल स्ट्रेन का फॉर्मूला क्या है। एंगल स्ट्रेन जो है उसका फॉर्मूला ये है, angle strain that is 109 degree 28 minute जो है माइनस बॉन्ड एंगल जो भी आपको उसका दे रखा है, जो भी आप कंपाउंड ले रहे हो साइक्लोएल्केन, डिवाइड बाय टू, वो बताता है उसकी एंगल स्ट्रेन, ठीक है। तो जितना ज़्यादा एंगल स्ट्रेन होगा उतना अत्याधिक वो अनस्टेबल होगा, क्योंकि उसके अंदर बॉन्ड उतने ज़्यादा खिंच रहे होंगे, ठीक है। तो वहाँ उतना ज़्यादा खिंचाव पैदा हो रहा होगा, that is angle strain. तो ये था हमारा कन्फर्मर का पार्ट, ठीक है, जो आपके jee/neet के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट था। आज हमारा कन्फर्मर का पार्ट खत्म हो गया। अब नेक्स्ट वीडियो से तैयार हो जाइए, बहुत ही इंटरेस्टिंग अब टॉपिक होने वाले हैं, जो कि आपके इलेवेंथ ट्वेल्थ तो है ही, प्लस jee/NEET मतलब ग्यारहवीं से पूरा फाइनल तक का सब सारे मैकेनिज्म उससे ही रिलेटेड हैं, सारी चीज़ें उनके करेक्टर जो है एसिडिक बेसिक सारी चीज़ें उनसे रिलेटेड आएंगी, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो आज का हमारा लेक्चर यहीं ख़त्म होता है। घर पे बैठ के पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, लगे रहिए, क्वेश्चंस दबा के करिए। कोई डाउट है, दिक्कत है, वो नीचे कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। पसंद आए तो लाइक ठोको, सब्सक्राइब करो और आगे शेयर करते रहो भैया, सबको ज्ञान बांटो, ठीक है। तो thank you friends.